हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस नए वीडियो लेक्चर में। तो कल के वीडियो लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि जो यूपी पॉलिटेक्निक से इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर के छात्र हैं, ठीक है, तो यूपी पॉलिटेक्निक से Electronics Engineering कर रहे हैं जो कि 6th Semester के छात्र हैं, ठीक है, उनका जो सिलेबस था मैंने कल बता दिया था कि तीन जो उनका सब्जेक्ट है वो फिक्स है। पहला है आपका माइक्रोवेव एंड रेडार इंजीनियरिंग, दूसरा है आपका microcontroller and embedded system और तीसरा जो है वायरलेस और मोबाइल कम्युनिकेशन। ये तीनों सब्जेक्ट आपके फिक्स थे। और जो चौथा सब्जेक्ट था वो आपका इलेक्टिव सब्जेक्ट था। इलेक्टिव सब्जेक्ट का होने का मतलब है कि इसमें तीन सब्जेक्ट होता है जिसमें से एक ही आपको चुनना होता है, ठीक है। तो इसमें इलेक्टिव सब्जेक्ट में आपका तीन सब्जेक्ट दिया है। पहला है आपका माइ-, मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स, दूसरा है आपका कंट्रोल सिस्टम और तीसरा है आपका कंप्यूटर नेटवर्क। इन तीनों में से एक आपको सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो सब मिला के आपको जो 6th Semester के छात्र हैं Electronics Engineering से, वो आपको सिर्फ चार ही सब्जेक्ट आपको इस बार पढ़ने हैं, ठीक है। जो थर्ड ईयर के student है, जो 6th Semester में जाने वाले हैं, उनको सब मिला के चार सब्जेक्ट इस बार पढ़ने, पढ़ने हैं, ठीक है। तो मैंने कल बता दिया था आपको वायरलेस और मोबाइल Communication System का कितने चैप्टर पढ़ने हैं, चैप्टर के अंदर किन किन टॉपिक को पढ़ना है, इसके बारे में मैंने आपको सिलेबस बता दिया था। आज हम लोग बात करेंगे जो microcontroller है और जो embedded system है, इसके जो कौन-कौन से चैप्टर हैं और जो चैप्टर के अंदर किन किन टॉपिक को पढ़ना है, ठीक है। तो यूपी पॉलिटेक्निक से जो Electronic Engineering कर रहे हैं वो उनके लिए है, ठीक है, वो भी 6th Semester के छात्र हैं उनके लिए है, ठीक है। तो अब हम लोग समझते हैं कि जो microcontroller और embedded system है उसमें कौन-कौन से चैप्टर हैं, उन चैप्टर के अंदर किन-किन टॉपिक को पढ़ना होगा। तो microcontroller and embedded system, ठीक है, ये आपका सब्जेक्ट है। इसमें जो आपका फर्स्ट जो चैप्टर है वो है आपका microcontroller सीरीज, ठीक है, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं MCS, microcontroller series. इसमें जो आपका फर्स्ट पॉइंट पढ़ना है वो है आपका आर्किटेक्चर ऑफ 8051 microcontroller, ठीक है। 8051 जो होता है वो microcontroller है, इसका आर्किटेक्चर पढ़ना है। दूसरा टॉपिक है आपका पिन डिटेल है, ठीक है। तीसरा है आपका इनपुट आउटपुट पोर्ट स्ट्रक्चर, चौथा है आपका मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन और पांचवा है आपका स्पेशल फंक्शन रजिस्टर्स और छठा इसमें है आपका एक्सटर्नल मेमोरी, ठीक है। इन सारे टॉपिक को किसमें पढ़ना है, फर्स्ट चैप्टर में। फर्स्ट चैप्टर आपका पूरा का पूरा है आपका microcontroller है, जो कि 8051 microcontroller है, इसके बारे में पूरा पूरा पढ़ना होगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं जो सेकंड चैप्टर है वो कौन कौन है, ठीक है। जो सेकंड चैप्टर है वो instruction set for microcontroller programming, ये आपका सेकंड चैप्टर है। इसमें जो फर्स्ट पॉइंट आपको पढ़ना है, फर्स्ट जो टॉपिक पढ़ना है वो आपका इंस्ट्रक्शन सेट ऑफ 8051, ठीक है। एट जीरो जो फाइव वन microcontroller है उसका इंस्ट्रक्शन सेट पढ़ना है। अगला जो टॉपिक है एड्रेसिंग मोड क्या होते हैं, इसके बारे में पढ़ना है। अगला जो टॉपिक है टाइप्स ऑफ इंस्ट्रक्शन, ठीक है, टाइप्स ऑफ इंस्ट्रक्शन इसको भी पढ़ना होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो टाइमर ऑपरेशन, टाइमर ऑपरेशन को भी, भी पढ़ना होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो सीरीज पोर्ट ऑपरेशन, ठीक है। तो इन सारे पांचों टॉपिक को आपको पढ़ना होगा आपको सेकंड चैप्टर में। ये आपका न्यू सिलेबस है, ठीक है। अगर आप लोग कहेंगे तो इसको हम लोग अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड भी करा देंगे। अगर अगला इसमें जो टॉपिक है वो आपका है इंटरप्ट, ठीक है। और जो तीसरा हम लोग का चैप्टर है, चैप्टर नंबर जो थर्ड है वो है आपका इंट्रोडक्शन टू embedded system, ठीक है। इंट्रोडक्शन टू embedded system, इसमें जो फर्स्ट टॉपिक आपका पढ़ना है वो embedded system क्या होता है इसके बारे में देखना है। और इसके बाद है आपका हिस्ट्री ऑफ embedded system, उसके बाद आपका embedded system आर्किटेक्चर, उसके बाद functional structure of embedded system. इन सारे टॉपिक को पढ़ना है किसमें, थर्ड चैप्टर में, ठीक है। इसके बाद जो फोर्थ चैप्टर है वो है आपका एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम आपका चैप्टर नंबर फोर है। इसमें हम लोग को जो क्या पढ़ना है, इसमें जो पढ़ना है रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है इसके बारे में पढ़ना है, फैक्टर्स अफेक्टिंग embedded system इसके बारे में पढ़ना है, application application of embedded system इसके बारे में पढ़ना है, और embedded system characteristic and features इसके बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो इन सारे टॉपिक को हम लोग को किसमें पढ़ना है, फोर्थ चैप्टर में। फोर्थ चैप्टर आपका क्या है, एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। अब हम लोग आते हैं जो हम लोग का फिफ्थ चैप्टर है उसमें हम लोग देखते हैं कौन कौन सा टॉपिक पढ़ना है। तो फर्स्ट टॉपिक इसमें आएगा introduction to introduction of PIC microcontroller, ठीक है। पीआईसी microcontroller का इंट्रोडक्शन है, फिर पीआईसी का ब्लॉक डायग्राम है, फिर function diagram of each block है, फिर introduction of AVR microcontroller, AVR microcontroller के बारे में पढ़ना है, इसका इंट्रोडक्शन है, फिर इसी का ब्लॉक डायग्राम है, फिर each of function of each block, ठीक है, सभी ब्लॉक का फंक्शन इसी में देखना है। तो इन सारे टॉपिक को किसमें कवर करना है, फिफ्थ चैप्टर में, ठीक है। अगला जो हम लोग का चैप्टर है चैप्टर नंबर सिक्स। चैप्टर नंबर सिक्स में क्या है, क्या क्या आपको पढ़ना है। पहला आपको पढ़ना है इसमें programming concept of microcontrollers, उसके बाद पढ़ना है आपको basic introduction of software use in micro microcontroller, ठीक है। microcontroller में कौन बेसिक सॉफ्टवेयर यूज होते हैं इसके बारे में देखना है। उसके बाद अगला जो टॉपिक है how to transfer C और A S M code in microcontroller, ठीक है। ये इन तीनों टॉपिक को आपको पढ़ना होगा किसमें, चैप्टर नंबर सिक्स में। अब हम लोग आते हैं chapter number seven. Chapter number seven में आपको आपका जो रहेगा चैप्टर नंबर सेवन, उसका क्या नाम है, इनपुट आउटपुट इंटरफेस, ठीक है। इनपुट आउटपुट इंटरफेस में क्या क्या पढ़ना है आपको, इसमें पढ़ना है सेंसर पढ़ना है, सेवन सेगमेंट डिस्प्ले पढ़ना है, एलसीडी पढ़ना है, एलईडी पढ़ना है, रिले पढ़ना है, ठीक है। इसमें से जो सेवन सेगमेंट डिस्प्ले डिस्प्ले है वो पहले से पढ़ा हुआ है, ठीक है। एलसीडी और एलईडी तो पिछले ही सेमेस्टर में पढ़ा हुआ है, जो कि कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक सब्जेक्ट था उसमें ही एलसीडी और एलईडी पढ़ा हुआ है। और जो सेवन सेगमेंट डिस्प्ले है वो तो पहले से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। तो इसमें इस वाले चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट आपका सेंसर और रिले, ये दोनों आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो ट्रांसड्यूसर होता है, जो सेंसर होता है वो सेम तरह के होते हैं, उसमें बहुत ही कम डिफरेंस होता है, ठीक है। तो आने वाले Videos Lecture में हम पूरा कवर करेंगे कि सेंसर क्या होता है, रिले क्या होता है, सेवन सेगमेंट डिस्प्ले क्या होता है, एलसीडी एलईडी क्या होते हैं, जो भी हम हम लोग के सिलेबस में है सारे टॉपिक को बारी बारी से कवर करेंगे आने वाले समय में, ठीक है। अगला हम लोग का जो चैप्टर है वो है चैप्टर नंबर एट। एट चैप्टर में हम लोग को क्या पढ़ना है, इसमें है internet of things. Chapter number eight है आपका इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, ठीक है। इसमें जो फर्स्ट पॉइंट पढ़ना है वो introduction to internet of things. दूसरा पॉइंट इसमें पढ़ना है एप्लीकेशन आर्किटेक्चर प्रोटो प्रोटोकॉल्स, ठीक है। इसमें जो अगला जो देखना है हम लोग को functional block diagram of IoT, characteristic of IO IoT, ठीक है। आईओटी का कैरेक्टरिस्टिक पढ़ना है, फिर आई आईओटी का फंक्शनल ब्लॉक डायग्राम, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो brief idea of Arduino IDE, ठीक है। इसके बारे में ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब आप जब बनाएंगे जो प्रोजेक्ट है उसमें भी आपका काम आ सकता है आर्डिनो। तो आर्डिनो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो एट चैप्टर में आपको इतने पॉइंट पढ़ना है। तो ये हो गया आपका टोटल सिलेबस, ठीक है। किसका, microcontroller और embedded system है उसका पूरा पूरा सिलेबस है, पूरा पूरा चैप्टर यही है। इतने चैप्टर के अंदर इस इन टॉपिक को पढ़ना है आपको, ठीक है। तो I hope ये Videos Lecture आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि जो microcontroller है वो microcontroller और embedded system में किन किन टॉपिक को आपको पढ़ना है, कि किन किन चैप्टर को आपको पढ़ना है, ठीक है। तो मेरा यही कोशिश है, बहुत लोगों का कमेंट आया, बहुत सारा प्यार लोगों का मिला कल जब वीडियो मैंने बनाया अपलोड किया, बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था सर आप कंटिन्यू कीजिए वीडियो, ठीक है। तो इसमें क्या है, सबसे पहले मैं जो चारों सब्जेक्ट है आपका उसका आपका जो सिलेबस है चैप्टर वाइज सिलेबस आपको कवर करवाऊंगा। उसके बाद से सिलेबस कवर होने के बाद से जो भी मान लेते हैं अगर हम लोग शुरू करते हैं पहले वायरलेस और मोबाइल कम्युनिकेशन, तो उसके सारे टॉपिक को कवर किया जाएगा। फिर धीरे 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 आपका microcontroller को, microcontroller जो embedded system है उसको भी धीरे धीरे कवर किया जाएगा। ठीक है, आने वाले सब समय में सारे आपको जो भी आपके सिलेबस है उसी के अनुसार सारे टॉपिक को कवर किया जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को दो अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए और बताइए कि आने वाले समय में यहाँ पे सारे आपको लेक्चर प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक है, तो हाँ, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का वीडियो लेक्चर आगे भी आता रहेगा। ठीक है, जो भी लेक्चर हैं आपका नोटिफिकेशन पहले पाने के लिए आपको बेल आइकन को जरूर क्लिक करना होगा। साथ में वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इससे हेल्प हो सके, क्योंकि ये जो सिलेबस है आपका न्यू सिलेबस है और मार्केट में मैंने पता किया है तो बुक अभी तो अभी बुक आया नहीं है। ठीक है, कुछ समय के बाद बुक आ जाएगा तो अच्छे से हम लोग डेली डेली क्लास अटेंड कर पाएंगे और डेली डेली क्लास जो है अपलोड हो पाएगा और आप लोग अच्छे से पढ़ पाएंगे। ठीक है, तो इसमें क्या है कि अगर आपको अच्छा नंबर लाना है, शुरू से पढ़ना होगा, आपको सेमेस्टर पूरा पढ़ना होगा, क्योंकि ये थर्ड ईयर है। थर्ड ईयर का जो नंबर होता है वो आपका हंड्रेड परसेंट जुड़ता है। ठीक है, इसके लिए आपको क्या करना है कि सारा का जो पूरा सेमेस्टर है उसमें आपको अच्छे से पढ़ना होगा। ठीक है, स्टार्टिंग से हम लोग स्टार्ट करेंगे, जिससे आपका जो एग्जाम के समय में ज़्यादा बोझ नहीं पड़ेगा। ठीक है, और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज भी मिलेगा, उसके बाद आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स भी इस बार मिलने वाला है। ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ, कनेक्ट रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। और अगर कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर पूछ सकते हैं। और जो भी लोग हम हमारे टेलीग्राम चैनल से अभी तक नहीं ज्वाइन हुए हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलता है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू सो मच, जय हिंद।